इससे पहले आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से मैंने बताया था कि 12th के बाद क्या करें। उसी में एक बच्चे ने कमेंट किया कि सर LLB kya hota hai, इसके बारे में डिटेलिंग बताइए कि LLB का कोर्स कैसे करेंगे, इसके सिलेबस क्या होती है, एडमिशन कैसे होते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, ऐसे पूरी क्राइटेरिया के बारे में उसके मन में क्वेश्चंस थे। तो उसके थ्रू ही मैंने एक वीडियो बनाने की कोशिश की है जिसमें मैंने पूरे टॉपिक को रखा है, जिसमें LLB kya hai, उसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, एडमिशन कैसे होते हैं, LLB के कितने टाइप्स होते हैं, प्रकार कितने होते हैं, विदेश में और भारत में टॉप यूनिवर्सिटीज़ क्या होंगी जिसमें LLB करना आसान रहेगा, कुछ स्किल्स के बारे में देखेंगे, कुछ स्किल्स उसके स्किल बेस पे चीज़ें क्या होनी चाहिए, और लॉ में कैरियर का ऑप्शन क्या होता है, और सिलेबस, साथ ही साथ सिलेबस भी देखेंगे हम लोग। तो ये कंप्लीट एक वीडियो पूरा रहेगा जो LLB के बारे में आप लोग बेसिकली नॉलेज पूरा आप लोग ले सकते हो। तो ये वीडियो को पूरा लास्ट से देखिएगा, आपको LLB से रिलेटेड सभी बातें आप लोगों को समझ में आ जाएंगी। LLB के बारे में तो LLB यानी कि बैचलर ऑफ लॉ होता है। लैटिन भाषा में इसे लेगम बेकाल यूरेस के नाम से जाना जाता है। यह कोर्स को कानून से संबंधित पढ़ाई के लिए यूज किया जाता है। और LLB के बाद छात्र जो होते हैं कानूनी क्षेत्र में जुड़ जाते हैं, मतलब LLB करने के बाद वो कानूनी क्षेत्र से बहुत ज़्यादा जुड़ जाते हैं। जो छात्र इस कोर्स को पूरा कर लेते हैं वो बार काउंसिल ऑफ इंडिया यानी बीआईसी में स्वयं को पंजीकृत कर कानूनी का अभ्यास कर सकते हैं। मतलब इनका जो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद वो कानून का अभ्यास इससे कर सकते हैं। तो मैंने ये बेसिकली बात बताई, इसके बारे में पूरा डिटेल समझते हैं कि आखिर LLB kya hota hai. तो अगर जो मैं बात करूं LLB के बारे में, तो LLB का जो फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ लॉ होता है, यानी कि बैचलर ऑफ लॉ इसका पूरा का पूरा फुल फॉर्म होता है। अगर जो बात करें LLB, तो LLB एक जो होती है अंडर ग्रेजुएट डिग्री होती है, जो कानून जो होता है कानून नियम और विनियमों का एक समूह होता है। इसमें छात्रों को कानून प्रक्रियाओं के बारे में पढ़ाया जाता है, मतलब उनको पूरे के पूरे कानून क्या होती है, चीज़ें क्या है, उसके रिलेटेड पूरी की चीज़ें उनको सिखाई और पढ़ाई जाती हैं। अगर जो हम बात करें LLB कोर्स जो है वो कैसे होता है, किस किस तरीके से उसके सेमेस्टर वाइज या कैसे इसके एग्जाम्स होते हैं, इसके बारे में तो डिटेलिंग में हम देखेंगे। जो LLB होता है वो 3 साल का कोर्स होता है जिसमें 6 सेमेस्टर होते हैं, ये बात याद रखना आप लोग। इसमें हम बात करें तो इसमें स्नातक में हमारे पास 45% की जो हमें पास डिग्री होनी चाहिए, मतलब 45% से हमें उत्तीर्ण होना चाहिए स्नातक में, यानी बीए में या बीएससी में। बेसिकली बीए ही किया हुआ बढ़िया रहता है, बीए ही आपका होता है, तो उसमें आप लोगों का देखने को मिलता है। मैंने नीचे लिखा भी है वो चीज़, आपको बता दें हम। LLB के लिए किसी भी सब्जेक्ट को आप ले सकते हैं, बीए, बीएससी, बीकॉम, बीटेक, आप कोई भी सब्जेक्ट से आप किए हो। अब आपका पीसीबी हो, पीसीएम हो या आर्ट कॉमर्स हो, कोई भी दिक्कत नहीं। लेकिन बट अगर जो हम बात करें बेसिकली सही क्या पड़ता है, तो बेस्ट ऑप्शन आपका आर्ट होता है। आर्ट इसलिए होता है क्योंकि देखिए उसमें समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, ये सब चीज़ें रहती हैं, तो ये चीज़ें आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहती है। और वही चीज़ों का हम लोगों को, अ, उसी में राजनीति शास्त्र के बारे में और चीज़ों के बारे में ही पढ़ना रहता है, हमें राजनीति से जुड़ी ही चीज़ें पढ़नी रहती हैं, तो ये सही होता है। अगर जो हम बात करें और इसके बारे में, तो ये देखेंगे जो 5 साल का कोर्स करते हैं, मतलब इसमें मैंने 3 साल के बारे में ऊपर बताया। अगर जो हम बात करें कुछ लोग 5 साल का जो कोर्स करते हैं उसमें जो होती इंटर ग्रेजुएट लॉ डिग्री दी जाती है, इंटीग्रेट लॉ डिग्री दी जाती है। यह जो है BA LLB के नाम से जाना जाता है, BA LLB, या आप देख सकते हैं B B A L L B, उसके बाद B com L L B आदि के रूप में देखा जा सकता है, मतलब आदि में किया जा सकता है। जो पाँच साल की डिग्री है उनके नेम होंगे कि इस तरह से उसका नाम होगा। मैं अभी पूरी डिग्रियों के बारे में भी रखूँगा कि किस किस तरह से कैसी डिग्री इसके अंदर है। अगर हम बात करें BA LLB अगर जो आप कर रहे हो तो वो दस सेमेस्टर उसके अंदर होंगे। जैसे इससे पहले मैंने बताया कि वो तीन साल में आपके छः सेमेस्टर होंगे, तो ये पाँच साल है तो आपका दस सेमेस्टर देखने को मिलेगा ही। और दस सेमेस्टर है तो इसमें देखेंगे कि बारहवीं के बाद ये किया जा सकता है। मतलब हम अगर जो BA LLB करना चाहते हैं तो BA LLB का जो कोर्स आपका रहेगा वो बारहवीं के बाद डायरेक्ट किया जा सकता है। बारह जैसे आपको इंटरेस्ट मिलेंगी या फिर अलग अलग यूनिवर्सिटी के इंटरेस्ट दिए, आपने एडमिशन ले लिया BA LLB में, तो दस साल सेमेस्टर में आप लोगों को कन्फर्म करोगे, यानी तकरीबन पाँच साल में आपका ये खत्म हो जाएगा। अगर जो बात करें इस कोर्स को पूरा करने के बाद औसतन वेतन कितना मिलता है, अगर जो आपने ये कर लिया तो आपको वेतन कितना मिलता है, तो देखिए इंडियन की बात करें तो इसमें तीन लाख जो है या एक करोड़ प्रति माह जो प्रति वर्ष के रूप में इसको देखने को मिलेगा। तीन लाख या एक करोड़ भी इसके हो सकते हैं। तीन लाख से स्टार्टिंग है, एक करोड़ आपके इसमें मिलेंगे वेतन जब आपने ट्वेल्थ पास करने के बाद आपने BA LLB कर लिया है अलग अलग सेक्टर में, तो चीज़ें आपको मिलेंगी। ठीक है, अब हम बात करें LLB के कितने प्रकार होते हैं, LLB के टाइप्स क्या होते हैं, तो बहुत अच्छे समझ में आएगा। LLB जो आपकी होती है, LLB के जो प्रकार या कोर्स अवधि की बात करें तो एक होता है B B A L L B जो पाँच वर्ष का कोर्स होता है, एक होता है BA LLB जो पाँच वर्ष का होता है, एक होता है B S C L L B, ये भी पाँच वर्ष। मतलब ये बातें जो मैंने बताई हैं ये कोर्स से पहले ही बात की थी कि स्किल क्या होनी चाहिए आपके अंदर। भाई अगर जो आप ये तैयारी कर रहे हो LLB की तो आपके अंदर कुछ स्किल होनी चाहिए बेसिकली। तो अगर जो स्किल की बात करें तो इसमें व्यापारिक जागरूकता आपके अंदर होनी चाहिए, मतलब आप लोगों को सोशल इंटरेक्शन आपके अंदर बहुत अच्छी खासी होनी चाहिए। केस पर नज़र बनाए रखना, क्योंकि केस पर ही नज़र बनाए एक एक पॉइंट को आपके दिमाग में आना चाहिए और ये पहले से एक्टिविटी आपके दिमाग में हो तो बहुत अच्छा रहता है। समय का प्रबंध होना चाहिए आपके पास, समय भाई आपके पास टाइम का जो मैनेजमेंट वो बहुत अच्छे से होना चाहिए। उसके बाद संचार कौशल आपके पास होना है, शैक्षिक शैक्षणिक क्षमता होनी चाहिए, तर्क वितर्क करने की, कानूनी अधिनियम और विश्लेषण आपके पास होना चाहिए, मतलब कानून की अच्छी खासी जानकारी, आत्मविश्वास और आत्मविश्वास आपके पास होना चाहिए, साथ ही साथ धैर्य बनाए रखना है आपको। ये सब चीज़ें जो मैंने लिखी हैं ये सब ऐसे ही नहीं लिखी गई है, ये सब कई लोगों के बहुत जो बहुत अच्छे तरीके से जिन्होंने स्टडी की है LLB के बारे में स्कीम दी है, उनके लिए ये चीज़ें बताई हैं, उनकी बताई हुई चीज़ें हैं कि ये सब जिसके अंदर एप्टीट्यूड है वो LLB का डिग्री करे, कोई दिक्कत उसके लिए नहीं है। अगर जो हम बात करें संपूर्ण सिलेबस की, तो संपूर्ण सिलेबस जो आप देखेंगे LLB को पढ़ाने के लिए, तो देखिए इसमें सेमेस्टर वाइज होता है। प्रथम सेमेस्टर में आप पूरा ये सिलेबस दे सकते हो। मैं एक बार ऐसे ऊपर करता जा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि मैं पूरा पढ़ूंगा बहुत टाइम जाएगा। देखेंगे आप लोग तो यहाँ लेबर लॉ है, फैमिली लॉ है, क्राइम है, ये सब चीज़ें हैं, मतलब अलग-अलग तरीके से अलग-अलग तरीके से इसकी पढ़ाई होगी। प्रथम स-, आपका प्रथम सेमेस्टर में आपको ये देखने को मिलेगा। सेकंड सेमेस्टर आप देखेंगे, सेकंड सेमेस्टर में आपको ये सब पूरे के पूरे सिलेबस देखने को मिलेंगे, जैसा मैंने लिखा ही है इसमें। तो आप ये सिलेबस देख लीजिएगा। आपने सेकंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर आप देखेंगे तो फोर्थ सेमेस्टर में ये सभी सिलेबस आप लोगों को देखने को मिलेंगे ये सब। उसके बाद पाँचवा सेमेस्टर आपका आ जाएगा, पाँचवें सेमेस्टर के बाद आपका ये छठवां सेमेस्टर आ जाता है। आपका छठे सेमेस्टर में आप लोगों को देखने को मिलता है। तीन साल वाले के लिए मैंने ये पूरा का पूरा कोर्स रखा हुआ है कि ये आपके सिलेबस यही सब होते हैं। विदेश में टॉप यूनिवर्सिटी कॉलेजेस क्या होते हैं इसके, तो देखिए जो यूनिवर्सिटी जो है कॉलेजेस क्या होती हैं, उनकी फीसेस क्या हैं, चीज़ें सभी हम बताएंगे। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम आपने सुना होगा जो यूएसए में है। इसमें अगर जो हम बात करें बेसिकली तो ये इसके यूएसबी डॉलर मतलब छः हज़ार डॉलर इसके लगते हैं फीस, लेकिन अगर जो हम बात करें इंडियन करेंसी में तो पैंतालीस लाख रुपए तक की फ़ीस लग जाती है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी अगर जो आपने है ब्रिटेन में जहाँ पर है, उसके लिए आपने तैंतीस लाख का फीस सेट किया, तैंतीस लाख उसमें फ़ीस लग सकते हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो ब्रिटेन में है उसमें आपके सैंतीस दशमलव आठ पाँच लाख रुपए फीस लग सकते हैं। ये सब विदेशी टॉप स्कूल कॉलेजेस हैं जिनकी मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है, इनकी चीज़ें ये होती हैं, ठीक है। शिकागो यूनिवर्सिटी आपने यूएसडी में आप देख सकते हैं, यूएस में ये चीज़ें आप लोगों को तिरालीस हज़ार सत्तर, तिरालीस दशमलव सत्तर लाख रुपए इसमें फ़ीस लग सकती हैं। उसके बाद येल यूनिवर्सिटी जो है, जो आपका यूएस में है, ठीक है, यूएस में है, ये भी आपका चौंतीस लाख रुपए तक की इसके फ़ीस है। मतलब फ़ीस बहुत अच्छे खासे इसमें लग जाते हैं, ये बात आप लोग देख ही रहे हो। इसमें और भी यूनिवर्सिटी हैं, जैसे यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में है, जिसमें आप देखेंगे यूके की, तो वहाँ पर भी आप लोगों को बयालीस लाख मिलेगा, ठीक है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी आपने देखा होगा, ये भी आपका हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो है ये भी आपके लगभग पचास लाख से ऊपर क्या पड़ जा रहा है इसमें भी। London school of economical and technical science आपका जो है, इसमें भी आपके बाईस दशमलव छः मतलब बाईस लाख के नियर अबाउट मान सकते हो कि ये आप लोगों का पड़ रहा है। तो ये मैंने कुछ टॉप कॉलेजेस लिखे हैं, इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हो, दे सकते हो। भाई पैसा है तो अफोर्ड करने वाले करते हैं, बहुत लोग पढ़ाई इसकी करते हैं इस तरीके से। अब भारत में बात करूँ, क्योंकि हम लोग भाई भारत में ही कोशिश करेंगे, तो इसमें देखो भारत में क्या है, इसका क्या चीज़ें हैं। तो यूनिवर्सिटी की जो फीस है वो I R मतलब ये जो मैंने लिखा है इंडियन करेंसी के लिए, तो national national law school of India university जो आप लोग देखोगे तो उसका जो फीस होता है वो दो दशमलव एक तीन लाख रुपए फीस है। नेशनल लॉ ऑफ यूनिवर्सिटी ये एक दशमलव छः तीन लाख फीस है। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी आप देखते हो तो एक दशमलव दो जीरो लाख फीस है, ठीक है। नालसर यूनिवर्सिटी की बात करें, नालसर यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ यानी कि दो दशमलव चार दो लाख इसका फीस है। कलिंग यूनिवर्सिटी जो होती है एक दशमलव तीन जीरो इसका फीस है। मतलब ये जो हमने क्राइटेरिया दिया इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लो और देख लो कि कितनी कितनी फीस हो रही है, जैसा एफर्ट आप कर पाओगे उसी हिसाब से आपका जो है चीज़ें आगे बढ़ेंगी, ठीक है। अगर जो हम बात करें LLB के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, मेन चीज़ तो यही हमारी क्राइटेरिया है, योग्यता क्या होनी चाहिए। तो LLB कोर्स को आगे पढ़ने के लिए इच्छुक जो साथी होते हैं वो 12th के बाद भी मान्यता प्राप्त विद्यालय, जैसे 12th में आपके पास क्या होना चाहिए, मान्यता प्राप्त, कोई भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में कम से कम 45% अंक आपके पास होना चाहिए। मतलब 45% अगर जो आपके पास 12th में है तब तो आप LLB कर सकते हो, नहीं तो फिर नहीं कर सकते हो।
LLB छात्र को पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए आवश्यक प्रवेश के प्रयत्न में उत्तीर्ण करना चाहिए, मतलब उनका एक एंट्रेंस एग्जाम होगा जिसमें वो एंट्रेंस देंगे, उसके हिसाब से उनकी उत्तीर्ण होती है। अगर जो आप देखते हो छात्र LLB 3 साल का कर रहा है, पढ़ाई करना चाहता है, तो उनके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए 3 साल के लिए। लेकिन LLB के साथ अगर जो कम उम्र में, अगर जो एल, भारत में LLB करने के लिए कोई उम्र की सीमा नहीं है, मैंने जैसे बात इसमें लिखी दी है कि कोई उम्र की सीमा नहीं है, ठीक है। अगर जो हम बात करें, जैसे मैंने बताया ही है 5 साल वाले के लिए 12th बेस पे होगा, लेकिन अगर जो आप 3 साल वाला करोगे तो आपके पास वो ग्रेजुएशन होना चाहिए, तब आपका हो पाएगा, ये बात आपको पता है। जब 3 साल का होगा तो उसमें आपके क्या होंगे, 6 सेमेस्टर होंगे, लेकिन 5 साल का होगा 10 सेमेस्टर होगा, ये सब आपको पता चल गया है, आई होप आपको क्लियर ही हो गया। विदेश में पढ़ाई करने के लिए आपके पास इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट होता है, जैसा आप ये टेस्ट दे सकते हो आई ई एल एस, उसके बाद टी ओ ई एफ एल, उसके बाद P E P T E, इस सभी के अंक में इसके टेस्ट होते हैं, जिसके थ्रू मतलब देख सकते हो लॉ प्रोग्रामिंग और एडमिशन लेने के लिए आपने लॉ नेशनल इंस्टीट्यूट में यानी L N A T, L N A T में आप जो है एग्जाम में अंकों में ज़रूरत होती हैं, उसके थ्रू आपका ये टेस्ट होगा। विदेश में ये चीज़ें हैं कि बाहर अगर जो आप लेना चाहते हो एडमिशन तो उसके लिए सब टेस्ट दोगे, चीज़ें करोगे, उसी हिसाब से आपका जो है ये चीज़ें मिलती हैं। फिर अब हम बात करें कि प्रवेश परीक्षा कैसे होती है, मतलब किस किस तरीके से परीक्षा लेकर के कैसे आपका प्रवेश होगा। तो LLB जैसे मैंने लिखा है कि नीचे आप लिस्ट दिया हुआ है सभी का कि इसमें हम कोर्स के बारे में जान लेंगे कि कौन कौन सा कोर्स क्या होगा, किस नाम से जानते हैं। तो अगर जो हम बात करें, ठीक है, लॉ में कैरियर बना लेंगे तो लॉ में कैरियर कैसे होगा, ठीक है, इसके बारे में देखना पड़ेगा आप लोगों को। तो जैसे मैंने कहा सी एल ए मतलब देखिए जूनियर, जो आप देखेंगे जूनियर जुडिशियर जो है एसोसिएट, ये आपका एक पोस्ट है जिसके थ्रू आप जब LLB कर लोगे तो उसमें अलग अलग तरीके, जैसे एम बी बी एस करते हैं लोग तो अलग अलग तरीके से उसमें होता है, गायनोलॉजिस्ट ऐसे करके, तो जो LLB कर ले तो पर्टिकुलर तो आपको एक अलग अलग तरीके से लॉ के कैरियर के ऑप्शन मिलते हैं कि ये चीज़ें आप कर सकते हो, इस इस जगह पे ये ये चीज़ें आपके अंदर हो जाएंगी, ठीक है, तो उसके लिए आपका हो जाता है। अब आप क्या कर सकते हो, असिस्टेंट कोर्ट सेक्रेटरी बन सकते हो LLB करने के बाद आपके, ठीक है। अदर लॉ रिलेटेड पोस्ट आपके पास हो सकता है इसके लिए, मैनेजर हो सकते हो, डेप्यूटी लीगल मैनेजर या लीगल एडवाइजर हो सकते हो किसी के भी। आपने देखा legal officer of on board आप हो सकते हो, बोर्ड के लीगल एडवाइजर हो सकते हो, सीनियर लॉ अफसर हो सकते हो, लीगल जनरल मेजर हो सकते हो, लीगल एडवाइजर हो सकते हो, लीगल चीफ जनरल मेजर हो सकते हो, या सीनियर लीगल ऑफिसर हो सकते हो, लीगल ऑफिसर हो सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, सर्वर कमीशन हो सकता है, क्राइम, क्रिमिनल लॉयर हो सकते हो आप लोग, या सिविल लॉयर हो सकते हो आप लोग, फैमिली लॉयर हो सकते हो, बैंक एडवोकेट हो सकते हो, लॉ डिस डिपार्टमेंट में आप कोई भी वर्क कर सकते हो लॉ डिपार्टमेंट में ही, या ऑफिसर क्लर्क बन सकते हो, लेक्चरर बन सकते हो किसी भी कॉलेजेस में LLB के लिए, ठीक है। उसके बाद आप लोग क्लेम मैनेजर भी हो सकते हो। मतलब ये सभी आपके पास पोस्ट हैं। जब आप LLB कर लोगे उसके बाद आप लोगों को लॉ में जो कैरियर का ऑप्शन मिलेगा इसके थ्रू आप कर सकते हो। देखो मेरे बेसिक सब मैं आपको बता दूं।
तो LLB अगर जो आप करते हो तो उसमें आप लोग क्या करोगे, देखो आपके पास डिग्री हो जाएगी, उसके बाद आप करोगे कोई भी लॉ का पेंडिंग कोई केस लेते हो, चीज़ें करते हो, तो उसका आपको बेनिफिट बहुत मिलता है। हर दिन आपके पास ऐसा कोई भी इस समय ऐसा कोई भी वकील नहीं है, चीज़ें नहीं हैं जिनके पास केस नहीं है। लगभग पंद्रह से बीस केस उनके पास तो रहते ही हैं पेंडिंग में। हर कोई आता है पंद्रह बीस केस जो उनके पास पर डे का है, अगर जो अगर जो उनको पाँच सौ रुपये ही दे जाता है, सोच के देखोगे, ठीक है, तो मतलब अच्छे खासे तनख्वाह है, बहुत सारे पैसे मिल सकते हैं इससे। और अगर जो आप सरकारी हो गए हो, कहीं आप किसी में जुडिशरी में जुड़ गए हो, चीज़ें हो गई हैं, तब तो उसकी बात ही अलग है, ठीक है। नहीं तो अगर जो इस तरह से भी है तो प्राइवेट सेक्टर में भी आपके इनकम जनरेट बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। ये चीज़ें मैंने पूरी बताई। I hope मुझे लगता है कि आप लोगों को LLB से जुड़ी हुई पूरी नॉलेज समझ में अच्छे तरीके से आ गई होगी। अगर किसी कोई और परीक्षा के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट करेंगे, तो उसके लिए भी आपको पर्टिकुलर वीडियो बना के दे दिया जाएगा। जैसा इससे पहले कई लोगों ने कमेंट किया तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बना दी है। अगर जो आप कमेंट करोगे तो उसके लिए भी पर्टिकुलर वीडियो बनाई जाएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा, जिससे उनको भी LLB के बारे में कंप्लीट नॉलेज हो सके। धन्यवाद, जय हिंद।